Hello friends, welcome to Studybuzz. आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने CAT की preparation स्टार्ट तो की थी लेकिन ऑफ ट्रैक हो गए एंड अब समझ में नहीं आ रहा कहां से रीस्टार्ट करें, कैसे अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट करें। एंड बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने अभी तक तैयारी स्टार्ट ही नहीं करी है एंड उनके माइंड में सिर्फ एक ही क्वेश्चन चलता रहता है, क्या मैं CAT एग्जाम क्रैक कर भी पाऊंगा? तो भाई आपको इस वीडियो में मैं एक कंप्लीट crash course के बारे में बताने वाला हूं जिसकी हेल्प से आप पूरी preparation बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक कर पाओगे। आपका हर एक कॉन्सेप्ट, आपकी practice, previous year paper, mock test, उनका एनालिसिस एंड वो भी एक कंप्लीट स्टडी प्लान के साथ। तो पूरा का पूरा टाइम टेबल आपको दिखाने वाला हूं, स्टडी प्लान आपको दिखाने वाला हूं, लेकिन उसकी एक कंडीशन है। वो कंडीशन ये है कि डेली आपको सिक्स आवर्स से सेवन आवर्स पढ़ाई करनी है। तो अगर आप सिक्स टू सेवन आवर्स पढ़ाई करने के लिए रेडी हो तो ही ये प्लानर, तो ही ये crash course आपको हेल्प करेगा। एंड इसके डेमो लेक्चर्स, इसकी डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। लेकिन अगर आप सेल्फ preparation भी कर रहे हो तो भी ये प्लान आपको बहुत बहुत ज्यादा हेल्प करेगा अपने पूरे के पूरे पढ़ाई के रूटीन को एक स्ट्रक्चर देने के लिए, एक टाइम टेबल देने के लिए। तो बहुत ध्यान से वीडियो देख लेना। ये crash course जो स्टार्ट हो रहा है वो स्टार्ट हो रहा है फिफ्टींथ ऑफ सितंबर से, जिसमें पूरी preparation CAT की बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक। अगेन मैं बोल रहा हूं डेली आपको सिक्स टू सेवन आवर्स देने पड़ेंगे, पढ़ाई का कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। हम लोग आपको भाई एक टाइम टेबल दे सकते हैं, कंटेंट दे सकते हैं, एक अच्छा कोर्स दे सकते हैं ताकि आपकी preparation हो पाए, लेकिन भाई वो एफर्ट आपको लगाना पड़ेगा, वो आपको डेली लेवल पर पढ़ाई करनी पड़ेगी। एंड अगर आप वो डिसिप्लिन, वो कमिटमेंट करने के लिए रेडी हो तो ये वीडियो शायद आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। So my name is Saurabh Kothari, let's start. सबसे पहले आप ये समझो, जो आपके माइंड में क्वेश्चन है, सर क्या ये पॉसिबल भी है, तो आप एक चीज समझो, जब भी आप CAT एग्जाम की बात करते हो ना, तो CAT एग्जाम को क्रैक करने के लिए आइडियली आपको 500 आवर्स की पढ़ाई करनी पड़ती है, ठीक है। अब कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो डेली वन टू आवर्स पढ़ते हैं, कुछ स्टूडेंट डेली टू से थ्री आवर्स पढ़ते हैं। आपके सामने जो चैलेंज है वो ये है कि आपके पास बच्चे हैं 75 डेज, इस 75 डेज में आपको पूरी की पूरी तैयारी करनी है। तो अगर आप रेडी हो six to seven hours daily पढ़ने के लिए तो ही आगे ये वीडियो देखना, तो ही आपके लिए बेनिफिशियल रहेगी। लेकिन अगर आप यार इतना टाइम पढ़ाई में नहीं लगा सकते तो भाई आपको देखना पड़ेगा किस तरह से आप इस एग्जाम को प्रोसीड करो, क्योंकि अगर आप आज से अपनी तैयारी शुरू कर रहे हो लेट से, तो आप daily six to seven hours serious studies की मैं बात कर रहा हूं, तो सीरियस पढ़ाई आपको करनी पड़ेगी। एंड अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हो जिसने थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है, आपको रिविजन करना है, कुछ टॉपिक्स आते हैं कुछ नहीं आते, तो आप daily three to four hour devote करने के लिए रेडी रहो। इतने टाइम को डिवोट करने के बाद आप अच्छे से इसी साल अपने एग्जाम को क्रैक कर पाओगे, ठीक है। तो माइंडसेट पहले बनाओ। और जब मैं सिक्स टू सेवन आवर्स बोल रहा हूं ना, ये एक दिन की बात नहीं बोल रहा हूं। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, day one, day two, day three पे तो बहुत मेहनत के साथ पढ़ाई करेंगे, फिर वो एक दिन लैग कर देंगे, एक दिन मैच देखने लग गए, एक दिन नेटफ्लिक्स चलाने लग गए, वो पूरा पूरा फोकस लूज हो जाता है। अभी आपके पास वो टाइम नहीं है फोकस लूज करने का, आपको अभी से एकदम 75 डेज बिल्कुल कॉम्पैक्ट तरीके से पढ़ाई करनी है। आप मान सकते हो ये भाई एक तरह से 75 हार्ड चैलेंज है, ठीक है। आपको हर दिन इतनी मेहनत करनी है, हर दिन आपको Verbal भी देना है, आपको Quants भी करना है, आपको LRDI भी करना है, अपना रिवीजन भी करना है। तो एक एक चीज आप ये कमिटमेंट कर लो अपने आप से कि सर अगर मैं 75 डेज डेडिकेट कर दूं तो क्या मेरा एग्जाम क्रैक हो सकता है? The answer is yes. तो अगर मैं आपको यहां पे एक चीज दूं कि क्या-क्या क्लैरिटी आपको चाहिए, क्या-क्या चीजें आपको करनी है इस एग्जाम के लिए, तो कॉन्सेप्ट्स आपको बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। Quants के, Verbal के, LRDI के, हर एक कॉन्सेप्ट पे आपने कम से कम 75 टू 100 क्वेश्चन प्रैक्टिस करे होने चाहिए।
हर एक टॉपिक का आपको रिवीजन भी करना है। रिवीजन किस तरह से होता है? प्रीवियस ईयर के पेपर से होता है, मॉक से होता है, या फिर जो भी आपने पूरे हफ्ते में पढ़ा है उसका एक वीकली रिवीजन करना है। Then आपको सेक्शनल टेस्ट करने हैं, आपको 25 कम से कम फुल लेंथ मॉक्स करने चाहिए एग्जाम से पहले। एंड लास्ट 5 इयर्स के जितने पेपर उनका हर एक स्लॉट का एक एक क्वेश्चन आपको करना है। क्वेश्चन ये है सर क्या ये 75 डेज में पॉसिबल भी है? तो मैं आपको एक पूरा टाइम टेबल दिखा रहा हूं, ऐसा नहीं है कि भाई मैं आपको ऐसे ही बोल रहा हूं, पूरा एक टाइम टेबल दिखा रहा हूं जिसको देखने के बाद आपको भी लगेगा हाँ यार ये पॉसिबल तो है। बस अगेन मैं एक ही चीज बार बार रिपीट कर रहा हूं, आपको डेडिकेशन के साथ मेहनत करनी है, ठीक है। बहुत बढ़िया ब्लूप्रिंट आपके सामने है, Quants का पूरा पूरा सिलेबस है, इसमें आपकी पहली प्रेफरेंस होनी चाहिए अरिथमेटिक को, सेकंड प्रेफरेंस आपकी अलजेब्रा को, थर्ड प्रेफरेंस आपकी ज्योमेट्री को, फोर्थ प्रेफरेंस आपकी मॉडर्न मैथ्स को, एंड फिफ्थ प्रेफरेंस आपकी नंबर सिस्टम को। LRDI की अगर मैं बात करूं तो अरेंजमेंट के आपके सारे के सारे टॉपिक्स हो गए, games and tournament, critical path, logical games, Venn diagrams, ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। एंड डीआई का भी भाई एक से दो सेट आपके एग्जाम में आते हैं, तो उसकी भी हमें प्रैक्टिस करनी है। Verbal में ज्यादातर लोग गलती क्या करते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ आरसी प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन आपको ये समझना है para jumbles, para completion, para summary, odd one out, ये टॉपिक्स आपके स्कोरिंग एरियाज हैं। आपके जो रिमेनिंग क्वेश्चंस होते हैं आरसी के अलावा वो इन्हीं टॉपिक्स आते हैं और ये काफी ज्यादा स्कोरिंग होते हैं, तो आप काफी अच्छे से यहाँ पे टॉपिक्स कंप्लीट करो तो बहुत अच्छा स्कोर कर पाओगे। एंड अगर मैं आपको यहाँ पे एक एनालिसिस दूं तो आप लास्ट 5 इयर्स का डेटा देख सकते हो। 99 परसेंटाइल लाने के लिए लास्ट ईयर 84 मार्क्स चाहिए थे out of 198, which is approximate 43-44% of the paper, correct. अगर आप CAT 21 की बात करोगे तो 98 मार्क्स चाहिए थे out of 198, which is 50% of the exam. अगर आप CAT 20 की बात करोगे तो 101 मार्क्स चाहिए थे out of 228, which is 44% of the exam. CAT 2019 में 156 मार्क्स चाहिए थे out of 300, which is 52% of the exam. And CAT 2018 में 154 out of 300, which is 51% of the exam. तो यहां पे आप ये समझ सकते हो कि 50% पेपर सही करने पे आप 99 परसेंटाइल अचीव कर सकते हो। एंड आप एक चीज समझो, बहुत सारे बच्चे के माइंड में डाउट होता है, सर मेरा ये टॉपिक नहीं आता मुझे तो मैं एग्जाम क्रैक ही नहीं सकता, सर मेरे से गेम्स एंड टूर्नामेंट नहीं हो रहा मैं कर ही नहीं सकता, सर मेरे से ज्योमेट्री नहीं हो रहा मैं कर ही नहीं सकता एग्जाम। ऐसा नहीं है। अगर आपके एक दो टॉपिक वीक एरियाज भी हैं लेकिन आपने बाकी अदर टॉपिक में काफी अपनी स्ट्रेंथ बना रखी है तो भी आप कंफर्टेबली इस एग्जाम को क्रैक कर सकते हो। इस डेटा से आपको मैं यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अब अगर आप भाई खुद से करना चाहते हो वेल एंड गुड है, नहीं तो भाई मैंने CAT का final last crash course launch कर दिया 15 सितंबर से, जिसमें 75 डेज का एकदम सिंसियर प्लान आपको पूरा पूरा दिखाने वाला हूं, जिसमें हर दिन आपको 6 टू 7 आवर्स पढ़ाई करनी है एंड एक डेडिकेशन के साथ एक तरीके से एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में आपकी तैयारी होगी। इस कोर्स में आपको 150 आवर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे जिसमें सारे टॉपिक बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट लेवल से होंगे। प्रीवियस ईयर के वीडियोस भी मिलेंगे, जो लास्ट 5-6 इयर्स के जितने भी स्लॉट हुए हैं हर एक क्वेश्चन आपको समझाया गया है कैसे एग्जाम कंडीशन में उसको सॉल्व करना है। तो आपको sectional test, topic wise test मिलेंगे, easy, moderate, advance, 24/7 doubt forum रहेगा ताकि भाई आपके जो डाउट्स हैं वो भी क्लियर होते चले जाएं। एंड 30 फुल लेंथ मॉक्स, मतलब पूरा का पूरा फुल फ्लेजेड प्रिपरेशन आपका बेसिक से एडवांस तक हो जाएगा एंड वो भी एक सिंसियर स्टडी प्लान के साथ। एंड इसका जो फीस है वो करंटली फाइव ट्रिपल नाइन है। आप सबसे पहले प्लानर देखो कैसे आपको प्लानर समझना है। इस कोर्स के अगर आपको डेमो लेक्चर्स देखने हैं तो डेमो लेक्चर्स मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको सारे के सारे लिंक्स प्रोवाइड कर दिए। पूरा पूरा Quants का रिवीजन है, ये कुछ एट आवर्स की वीडियो है। Then उसके बाद LRDI का रिवीजन अराउंड फोर आवर्स की वीडियो है। Then Verbal का रिवीजन है थ्री आवर्स की वीडियो है। इनको देखने के बाद आपको खुद ही क्लैरिटी मिल जाएगी कि आपको चीजें समझ में आ रही है नहीं आ रही। अगर आपको आ रही है तो आप कंप्लीट कोर्स ज्वाइन कर सकते हो एंड इस कोर्स की हेल्प से अपनी पूरी प्रिपरेशन को एक स्ट्रक्चर दे सकते हो, एक डायरेक्शन दे सकते हो, ठीक है। एंड अगर आप खुद से भी तैयारी करो तो बिल्कुल होपलेस नहीं होना है। आपके सामने ये पूरा प्लान है, जो भी आप रेफरेंस मटेरियल फॉलो कर रहे हो उस रेफरेंस मटेरियल को यूज करके इस ऑर्डर में अपनी पूरी तैयारी को कंप्लीट कर सकते हो। तो 15 सितंबर से मैंने ये प्लान बनाया जिसमें आप भाई सबसे पहले CAT मॉक वन लिखोगे, जिसमें भाई आपको एक एनालिसिस मिल जाएगा कि आप करंटली कहां स्टैंड करते हो, कितना आपको बेटर करना है। डे टू पे अगर आप देखोगे आपको स्पीड मैथ्स का वीडियो लेक्चर देखना है, then इधर से आपको आरसी कॉन्सेप्ट वीडियो देखना है, ठीक है। Then अगर आप डे थ्री देखोगे time and work pipes and system का आपको वीडियो लेक्चर खत्म करना है, फिर आपको लीनियर अरेंजमेंट का वीडियो लेक्चर देखना है, इधर आपको पोर्टल पे आरसी का प्रैक्टिस करना है। हर एक जो वीडियो लेक्चर है वो अप्रोक्सीमेट आपका वन आवर के आसपास का होगा। तो डेली लेवल पे आप अराउंड थ्री आवर्स के वीडियोस देखोगे यहाँ पे एंड उसके बाद आप भाई अपने पोर्टल पे जाके टॉपिक वाइज टेस्ट की प्रैक्टिस करोगे एडिशनल थ्री आवर्स, ताकि भाई हर एक टॉपिक में आपकी कमांड बनती रहे। तो three hours of videos followed by three hours of practice, ये हमारा बेसिक रूल है जो हम फॉलो करने वाले हैं। एंड इसी को फॉलो करके आप देखोगे पूरा का पूरा सिलेबस भी हो जाएगा, आपके प्रीवियस ईयर पेपर भी हो जाएंगे, आपके जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो भी हो जाएंगे एंड आपके मॉक्स, एनालिसिस, हर एक चीज इस प्लानर में मैंने कवर अप करी है। Then आप यहाँ पे एवरेजेस का वीडियो लेक्चर देखोगे, पोर्टल पे जाके इसके टेस्ट की प्रैक्टिस करोगे, इधर आप रूट वर्ड्स का वीडियो लेक्चर देखोगे। मैंने आपको वोकैबुलरी के एडिशनल लेक्चर यहाँ पे दिए हैं ताकि आरसी एंड जो नॉन आरसी टॉपिक होते हैं, पैरा समरी, पैरा कंप्लीशन, ये सब आप अच्छे से कर पाओ। Then उसके बाद यहाँ पे परसेंटेजेस का वीडियो लेक्चर देखोगे, इधर सर्कुलर अरेंजमेंट का वीडियो लेक्चर, इधर आरसी वीडियो वन देखना है। और इस तरह से आप देखोगे मैंने पूरा यहाँ पे आपको अरिथमेटिक कराया है। हर हफ्ते मैंने आपको एक दिन दिया वीकली रिवीजन के लिए, हर पांच से छह दिन में, ताकि पूरे हफ्ते में जो भी आपने पढ़ा है उसका आप रिवीजन कर पाओ एंड वहां पे आप एक मॉक भी लिखोगे, ठीक है। तो आपका क्या होगा, कोई भी अगर बैकलॉग रह गया वो कवर अप कर लोगे, मॉक लिखोगे तो आपको अपनी परफॉर्मेंस इवैल्यूएट होती रहेगी, कितना आप यहाँ पे इंप्रूव कर पा रहे हो, ठीक है। Then इसके बाद अगर आप देखोगे तो टीएसडी का जो वीडियो लेक्चर है वो देखोगे, इधर आपके एलआर के वीडियो लेक्चर चल रही है, इधर आपका आरसी का प्रैक्टिस चल रहा है। Then आपका यहाँ पे ज्योमेट्री सेक्शन स्टार्ट हो गया, आपका पूरा एडवांस एलआर यहाँ पे चल रहा है और हर हफ्ते आप भाई एक दिन निकाल रहे हो वीकली रिवीजन के लिए। और इधर जो आपके टॉपिक्स हैं वो पूरे पूरे आरसी की अच्छे लेवल पे प्रैक्टिस हो रही है, साथ में आपकी वोकैबुलरी बिल्ड हो रही है ताकि Verbal एबिलिटी जब आगे आप करोगे तो वो आप कंफर्टेबली कर पाओ। ज्योमेट्री के बाद आप यहाँ पे देखोगे पूरे पूरे अलजेब्रा के आप वीडियो लेक्चर्स देखोगे, इधर आपका पूरा डीआई चल रहा है क्योंकि अब आपने अरिथमेटिक कर लिया है तो आप डीआई कंफर्टेबली कर पाओगे। एंड इधर आपने अब जब वोकैबुलरी बेटर कर लिया तो आरसी के साथ जो नॉन आरसी टॉपिक्स है, जंबल सेंटेंसेस, एमसीक्यू, इन सब के वीडियो लेक्चर देखोगे एंड पोर्टल पे प्रैक्टिस करते चलोगे, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखोगे इस प्लानर के अकॉर्डिंग विद इन 43 डेज आपका पूरा सिलेबस बेसिक्स लेके एडवांस तक खत्म हो जा रहा है। एंड इसके बाद हमारा Miscellaneous lecture, revision lecture start हो जाएंगे। तो विद इन 43 डेज आप पूरा सिलेबस एक बारी बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक कर लोगे, along with revision and along with 7 mocks, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है, आपको मैंने एक फोल्डर प्रोवाइड किया मिसलेनियस लेक्चर का। वहां पे क्या है, प्रीवियस ईयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है टॉपिक वाइज, जितने भी आपके स्लॉट वाइज वो आपको कराए हुए हैं, वो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। तो Quants के आपको इस तरह के क्वेश्चंस दिए हैं, साथ में एलआर और Verbal में आपको सेक्शनल टेस्ट करने हैं ताकि भाई आप अपनी स्पीड को बेटर कर पाओ, कौन सा आरसी करना है, कौन सा छोड़ना है, कौन सा LRDI का सेट पिक करना है, कौन सा लीव करना है, वो सारी चीजें आप यहाँ पे समझ पाओगे। उसके बाद आप यहाँ पे देखो जब आपके मिसलेनियस लेक्चर और सेक्शनल टेस्ट खत्म हो गए हैं, अब हमें फाइनल राउंड ऑफ रिवीजन करना है जिसमें हम लास्ट 5 इयर्स के जितने पेपर्स हैं उनके वीडियोस देखेंगे। तो मैंने आपको क्या किया, CAT 22, 21, 20, 19, 18, 17, इन सबके प्रीवियस ईयर में जितने भी स्लॉट थे, स्लॉट 1, स्लॉट 2, एक एक क्वेश्चन आपको यहाँ पे सॉल्व करके दे दिया है, वो भी क्वांट, LRDI, Verbal अलग अलग, ताकि आपको ये पता चल पाए कि एग्जाम कंडीशन में पूरे सेक्शन को कैसे डील करना था, कौन कौन से क्वेश्चंस आपको करने थे, एग्जाम कंडीशन में कैसे उस क्वेश्चन को जल्दी कर सकते थे। वो सारे वीडियो जब आप देख लोगे तो आपके प्रीवियस ईयर के सारे पेपर एंड आपका फाइनल राउंड ऑफ रिवीजन भी कंप्लीट हो गया। इसके साथ आपके मॉक्स चल रहे हैं, फिर आप भाई 5 मॉक्स और लिखोगे, 25 मॉक्स आपके कंप्लीट हो जाएंगे। आप एडिशनल मॉक देना चाहते हो तो 30 तक भी दे सकते हो। Then आप लास्ट के 2-3 डेज जो अपना रिवीजन करोगे, फाइनल रिवीजन यहाँ पे रिलैक्स करोगे, कोई इंपॉर्टेंट फॉर्मूला उनको देख लोगे एंड 26 नवंबर के लिए आप एग्जाम रेडी हो जाओगे। तो अगर आपने प्लान देखा है तो इस प्लान में भाई सारे के सारे लेक्चर बिल्कुल बेसिक से हैं, पोर्टल पे जाके आपकी प्रैक्टिस भी हो रही है, आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी कर लिए, आपने मिसलेनियस क्वेश्चंस भी कर लिए हैं, इसके साथ आपने रिवीजन भी कर लिया है, आपने सेक्शनल टेस्ट भी कर लिया है एंड आपने फुल लेंथ मॉक्स भी लगा लिया। तो अगर आप देखोगे तो भाई डेली लेवल पे अगर आप 6 आवर्स देने के लिए तैयार हो, 7 आवर्स देने के लिए तैयार हो, तो विद इन 75 डेज आप भाई अराउंड 450 से 500 आवर्स की स्टडी कर लोगे and that is more than enough to crack this exam. तो लेकिन पॉइंट वही है जो मैं बार बार बोल रहा हूं कि माइंड में फिट कर लो कि आपको ये प्लान अगर फॉलो करना है ना तो आपको हर दिन 6 आवर्स डेडिकेटेड देने ही देने पड़ेंगे। कोई यहां पे गैप का ऑप्शन नहीं है, कोई भाई आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप ऑफ ट्रैक हो जाओ। अब 75 डेज एकदम लग के 100% सिंसियरिटी के साथ अगर आप तैयारी करते हो तो चाहे आप जीरो से स्टार्ट कर रहे हो, चाहे आप ऑफ ट्रैक हो गए हो बीच में, आप इस प्लान की हेल्प से अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट करके CAT में अपने स्कोर को मैक्सिमाइज कर पाओगे, ठीक है। तो आप इस प्लान को खुद भी फॉलो कर सकते हो और अगर आपको हमारे लेक्चर्स लेने हैं तो डेमो लेक्चर देखो एंड आराम से इस कोर्स का बेनिफिट लेके पूरी तैयारी एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में एक डायरेक्शन के साथ कर लोगे, ठीक है। तो ये आपको एडवांटेज यहाँ पे मिल जाता है कि आपको पता है टू the point ये लेक्चर्स मुझे करने हैं, वो लेक्चर्स आप देखोगे and you are good to go for your exam, ठीक है। तो 150 आवर्स के video lectures, previous year paper के videos, sectional test, topic test, 24/7 doubt forum, 30 full length mocks, हर चीज आपको प्रोवाइड हो रही है। फीस मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, फाइव ट्रिपल नाइन फीस है जिसमें आप एनरोल कर सकते हो। अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हो जो कहते हैं सर मुझे टॉपिक्स तो आते हैं, मुझे सिर्फ आप टेस्ट सीरीज दे दो, ठीक है। अगर आप crash course लेते हो तो टेस्ट सीरीज आपको नहीं लेनी, आपको वो साथ में प्रोवाइड होगी। लेकिन अगर आप सिर्फ टेस्ट सीरीज लेना चाहते हो तो वो भी हमारी अवेलेबल है, जिसमें आपको 30 national level full length mocks मिलेंगे एंड आपको 24 सेक्शनल टेस्ट मिलेंगे, 8 Verbal, 8 Quants, 8 LRDI के एंड आपको भाई 6 यहाँ पे ऑल स्लॉट के पेपर मिलेंगे, जिसमें बहुत सिंसियर तरीके से आप अपने पेपर को कर सकते हो एंड ये सारे के सारे पेपर आपको मॉक की फॉर्म में मिलेंगे, तो एक तरह से एडिशनल प्रैक्टिस आपकी यहाँ पे हो जाएगी। टॉपिक वाइज टेस्ट आपको मिलेंगे, हर एक टॉपिक का इजी, मॉडरेट, एडवांस, हर एक क्वेश्चन का डिटेल एनालिसिस एंड सॉल्यूशन आपके सामने आएगा एंड भाई एक कंप्लीट एनालिसिस आपको यहाँ पे मिल पाएगा। पूरे पूरे टेस्ट सीरीज का जो फीस है दैट इज फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज, वो भी आप हमारी वेबसाइट से एनरोल कर सकते हो। तो आई होप आपको ये भाई प्लानर हेल्पफुल लगा होगा, आपको एक क्रैश कोर्स हेल्प करेगा। स्टार्ट हो रहा है फिफ्टींथ ऑफ सितंबर से। आप इस प्लान को अपने अकॉर्डिंग मॉडिफाई भी कर सकते हो, चेंज भी कर सकते हो। हम आपको ये पूरा प्लानर सेंड कर देते हैं, इसको आप अपने अकॉर्डिंग अपडेट भी कर सकते हो। लेकिन इसको आप एक बेंचमार्क की तरह फॉलो करोगे तो विद इन सेवेंटी फाइव डेज हर दिन सिक्स आवर्स अगर आप लगाते हो तो डेफिनेटली आप इस एग्जाम में अपने स्कोर को मैक्सिमाइज कर पाओगे, अपनी प्रिपरेशन को लेके कॉन्फिडेंट हो पाओगे। लेकिन मैं पहले आपको रिकमेंड करूंगा कि आप डेमो लेक्चर देखो जो नीचे मैंने आपको डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड किए हैं। अगर आपको समझ में आता है तो फिर आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। कोई और डाउट या क्वेश्चन हो तो इस नंबर पर आप WhatsApp कर सकते हो double nine five eight nine three double seven zero five पे। अदरवाइज भाई आप वेबसाइट पर जाके भी डायरेक्टली एनरोल कर सकते हैं। So all the best, thank you so much and take care.